अलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं पादप कारीकी के बारे में तो पादप कारीकी में हमारा जो लास्ट टॉपिक है इंजाइम, उस इंजाइम के बारे हम आम लोग 他 हुदे व्हें स्टृडी कर रहे थे एंजाइम जरूरी क्यों है एंजाइम यदी नहीं हो तो क्या जेवरसाइनी कभी क्रिया नहीं होगी एंजाइम बनता का है एंजाइम की क्या क्या कारे होंगे कहां कहां ये कारे करते हैं तो यहां कहां बनते हैं और किस तरह से यह अभी क्रिया में उस अभी कारक से जुड़ते हैं तो इस तरह से बहुत सारे जो कोशन्स हैं उन्हीं कोशन्स को सौल करने के लिए आज का वीडियो में ने बनाया है वो क्या है एंजाइम क्रिया की विदी हम नॉर्मली किसी मतलब की एंजाइम की बहुत ही कम मात्रा है वो रिक्वाइड होती है ठीक है किसी में ऐसे नहीं की बहुत बोरी भर-बर के डाल दिया ठीक है जैसे अभी एकदम जो मैं बोले नहीं कि एंजाइम की कम मात्रा है उसी तरह से बहुत ही कम मात्रा में क्या रहे व्यूज आ रह तो सारे अपनी मस्ति में सिर्फ शादियों में लगे हुए बर बर के मस्त मिठाईया हैं वो खा रहे हैं ठीक है तो थोड़ी बहुँ टेंचन है वो भी रखें आप लोग पढ़ाईये उसको भी कंटिन्यू रखें शादिया आप लोग इंज्वय कर रहे हैं शादियां हम ल इसको शक्रियन उर्जा कहा जाता है यहां इसी वीडियो के गप करेंगेगे इसी चीज कोई अ आपकी जावी आपदेखिये टिमनें देखी देखेई के परकार एंजाइम दो परकार के होता है एक्जोंनल गौौ नोट परकारे इंजाइम हो। हा ओदोड दोड़कारета एक्जोंन जुखेएं पाच्चन एंजाइम और प्यापसीनिस के एक्जामपल रहेंगे। उसे के साथ में बात करें एंडो-एंजाइम की, तो-एंडोinson का मतलब होता है कि कोशिका के अंदर docert करें तो कोशिका के अंदर कारें चरेंगने, तो यहाँ पर स्वासन इंजाइमिस का एक्जामबल रहेगा अब हम लोग जो क्रियाविदी की बात कर रहे हैं तो क्रियाविदी में हमें यह देखना है अब आप लोग पढ़ना तो गानों के साथ ही पढ़ेगा यहाँ आप वो गाने सुना ही दे रहे हैं यहाँ बज रहे हैं तो आप लोग उसे के साथ पढ़ेए ठीक है तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर ESC ESC यहाँ पर होगा Enzyme Substrate complex तो Enzyme Substrate complex को Enzyme क्रियादा संकूल हिंदी में बोलते हैं और यह क्या होता है बहुत ही कम समय के लिए बनता है इन्जाइम के बारे में डिसकस करने वाले तो देखें हैं यहां पर यहां पर यहां पर ही नोगे यह जटिल complex है इसको क्या करना है तोडना है, simple बनाना है, तो इस complex structure को simple बनाएंगे तो इसके लिए हमें enzyme की जरूत होने वाली है ठीक है, यह इसके अंदर फिक्स हो जाएगा, फिक्स होने के बाद में इसको क्या कहेंगे? enzyme substrate complex और यह enzyme substrate complex है, वह हमने कहा वह बहुती कम समय के लिए बनता है और तो देख लेना ऐसा कुछ मी नहीं है वह अपना काल है देख लिए ना ऐसा कुछ हमिने नहीं हों हम लोग भी तो variants date श्रालल्श की अट रहे हैं को श्राल्शिजरों में तोड़ने है ना ठीक है तो यह अपना काम है वो continuously बना के रखेगा तो यह क्या है मुक्त एंजाइन ठीक है बाद में यह क्या हुजएगा फ्री हुजएगा और इसने प्रोड़क्ट को तीन अलग भाग में तोड़ दिया तो यह क्या है यहां पर उत्पाद है यदि यह चीज आपको समझ समझ में आ गई तो आपको आगे कि जो में 3 तीन। पड़ाने वाली हुआ वह आपको कहा जताओ तो डल थ्यागिव द॥ा क करता है थी किया माद एक फॉब Hug और एक होगा स्यूट में तेंजाइम जहां एपो एंजाइम के बारे में बात करें तो एपो एंजाइम में प्रोटीन इस्थल था ठीक है तो यहां पर क्या होता है यह एपो एंजाइम जो हिस्सा है उसमें प्रोटीन पार जाएगी और प्रोटीन है वो एमिन एसिट की बनी का निर्मान करते हैं हम लोग देखते हैं आप लोग अदे कर देखेंगे तो पि अलग अलग परकार के इंजाइम दिखेंगे, हम ने जैसे ए श्ट्रक्टर की बनाई है उस टाइब अलग अलग स्ट्रक्चर सा है, वो दो परें पड़ाज Karlyum इमीनयाचड आपको ध्यान में नहीं Hãyांके पर 20 कe प्रकार नशने कषम हpi अपनी संप्राइजना को अलग मना लेंगे और क्यों करेंगे ले एक स्थेखें के लाज़े कर दो क्योंकि इसके फुल फॉर्म आपसे पुछी जाते हैं यह सी क्या है तो वहां पर आपको यह इंजाइम क्रियादार संकुल तो भाई कहां से आगया इस कहां से आगया तो इंगलिश में भी ध्यान में रखना है ठीक है उसे के साथ में सक्रियेस्टल पूछा जाता है कि हम लोगों ने देख लिया कि इंजाइम है वो किस तरह से कारे करता है इंजाइम किस तरह से क्रियादार से जुड़ता है किस तरह से इंजाइम क्रियादार संकुल है उसका फॉर्मेशन होता है उसी क्यादार पर जो दो पार्ट में यहां पर थियोरीज दे रहे किए वो क् की दाने जातला चाव्य सिध्दान्थे क्या है किस ने दिया था एक नमर के कॉस्छन से सकते हैं और ज्यादा से भी पुछा किते हैं,Dash सिरफ दो सा से जह जा सकते हैं,एक निए शायकर फैरने लेकिसा है डायरा मेट्टिक्ली इसको प्रियादार संगुल समझाया वही कि इंजाई में उसे क्रियादार है वह फिक्स हुआ ताला और चाबी सिद्दान्थ यहां इसका नाम इसलिए पड़ा हुआ है क्यों ताला की बात करें कोई भी पैटिकुलर होती है ऐसे नहीं कि हम भई इस कोई सी भी चाबी से कोई सा भी सब्सक्राइब की यहां मोगया रखना है यहां आपको इमल फिशर का नाम धान में रखना है और 1898 में थ neory ने आरिखना शहीं में और है nyt hm को संकूल वाले में समझाया हुई आपको डाइगराम यह पे explain करना है ठीक है उसके बा allons भल में बात करते है प्रेजत आसनजन सिदानथ अब आसनजन का मतलब और सेसनजन का मतलब में आपको समझाया वै चीज़ें आसंजन का मतलब तो नहीं एक कोई विपरीत चीज़ें तो यहाँ पर क्या है कि पेड़ित आसंजन सिद्धान में यह दिया था और उन्होंने कहा कि जो इंजाइम है उसका स्पेसिफिक होना जरूरी है लेकिन शेप का होना जरूरी नहीं है यह शेप में था तो इसमें कोई शेप नहीं है तो इन्होंने जाए है कि इसके क्रिया शेप नहीं पहुआ है जैसे ही उसके जो विसेट ख्रिया राईगा ऊसके शेप ले लेगा आपको इसी चीज चीज को आप एकस्प्लेंग करना है और इससे यह समझ में आ जाएगा लेकिन कॉजलन का नाम और यह डाइग्राम आपको धान में होना चीए उसके बाद हम बात करते हैं सक्रियन उर्जा में कमे करना सक्रियन उर्जा मैंने बताया कि हर एक उर्जा जो ऐसी है कि नियूंतब मात्रा की वह उर्जा जो क्रियाधार अनों को अभी क्रिया में भाग लेने के लिए सक्रिये बनाती है उसको सक्रियन उर्जा कहा जाता है लेकिन सक्रियन उर्जा है यदि उसमें इंजाइम और एड़ कर दे तो 65% तए जो क्या है कम हो जाती है कैसे होती है धिकते हैं यह आपको ग्राफ है वो इंपोर्टेंटली बनाना यंदम क्रियरधर की दर होगे यह यहां पे विवव उर जाओगी तो उस condition में इसको बहुत उड़ा कि हावशकता हुई यो तब जाके क्या उत्पाग वना लेकिन हम बात करें कि इंजाइम हम और जोड़ दें तो इंजाइम जोड़ दिया तो भई यह जल्दी से हो गया तो यहाँ पर यह जो प्रोसेस फास्टली हुई है विद एंजाइम होई है तो उसमें क्या हुआ सक्रीन उट जाये वो 65% क्या हो गई कम हो गई तो आपको इस टाइप से यह है सक्रेट उट जाए में कम ही करना और यहां पर यह जो तालाचापी सिद्धान्त प्रेडित आसंजन सिद्धान्त है उसको आपको अच्छे से पढ़ना है एक वार आप इसकी क्यों में थेयोरी जादा नहीं लिखि यहां पर बता सकते हैं मैं आपका अंसर है ज़रूर करूंगा मैं हार एक कमेंट रहता उसका रिप्लाइ करती हूं तो आप में कोई भी डाउट हो तो में को आप आप पूछ सकते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में वीडियो उसे वो अलग अलग अविलेबल है बोड़िमे मेडियम और स्टुडेंट्स हैं उनको आप शेर कर सकते हैं वीडियो को प्रॉपर हिंदी मीडियम में वीडियो नहीं मिलते हैं और अब यहां पर इंजाइम से रिलीटेड हमाले सिफ नामकरण का एक टोपिक रहे उसके बाद में ही चेप्टर हमारा कम्प्लीट हो जाएगा तो खुश रहे मुस्कराते रहे और गर पे स्रक्षित रहे थैंक्ट्यू